हिमाचल प्रदेश में कई इलाकों में बीती रात को भारी बारिश दर्ज की गई है। इससे जगह जगह लैंडस्लाइड के बाद 150 से ज़्यादा सड़कें और तीन बिजली ट्रांसफार्मर्स बंद हो गए हैं। उधर सिरमौर के संगड़ाह में आज सुबह बड़ा हादसा होने से टल गया है। सिरमौर ज़िले के रेणुका विधानसभा क्षेत्र में रेणुका संगड़ाह सड़क पर कालत के समीप प्राइवेट बस पर एक चट्टान गिर गई। इससे बस चालक और एक महिला को हल्की चोटें आई है। यह हादसा संगड़ाह उपमंडल के कालत के समीप शनिवार सुबह पेश आया है। चट्टान गिरने के बाद यदि बस अनियंत्रित होती तो खाई में गिरने से एक बड़ा हादसा हो सकता था। बस पर चट्टान गिरने के बाद यात्रियों में चीख पुकार भी मच गई थी। बताया जा रहा है कि अन्य सभी यात्री सुरक्षित भी हैं। वहीं अगर कांगड़ा ज़िले की बात करें तो कांगड़ा ज़िले के अपर लंज में देर रात बरगद का पेड़ गिरने से नगरोटा सूर्या गगल धर्मशाला सड़क बंद हो गई है। शनिवार सुबह आठ बजे छोटे वाहनों के लिए पीडब्ल्यूडी विभाग ने सड़क को बहाल किया। बड़े वाहनों के लिए भी सड़क बहाल करने की कोशिश की जा रही है। लोगों को आवाजाही में परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। वहीं जिला कुल्लू व लाहौल में तीसरे दिन भी भारी बारिश का दौर जारी रहा। जिला कुल्लू के साथ लाहौल घाटी में रात भर जमकर बारिश हुई। तेरह हज़ार पचास फीट ऊँचे रोहतांग दर्रा में फाहे गिरने से मानसून कूल कूल हो चुका है। ब्यास के साथ चंद्रा, पार्वती नदी सहित नाले भी उफान पर है। बारिश से कुल्लू ज़िले में आठ सड़कें बंद हो गई है, जबकि बारिश के बाद बंजार बस स्टैंड तालाब बन गया है। बस स्टैंड में पानी की निकासी की उचित व्यवस्था न होने से यहाँ पर यात्रियों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं दूसरी ओर किसान व बागवान बारिश के बाद गदगद है। बारिश ने किसानों व बागवानों के चेहरे पर चिंता की लकीरों को अब मिटा दिया है। अब जहाँ बिजाई का कार्य शुरू होगा, वहीं सेब, नाशपाती, जापानी फल आदि के लिए बारिश लाभकारी साबित भी होगी। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार राज्य के कई भागों में 12 जुलाई तक बारिश का दौर जारी रहने का पूर्वानुमान लगाया गया है। आज के लिए कई भागों में भारी बारिश का येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। इसके अलावा आज कुछ स्थानों पर अचानक बाढ़ का अलर्ट भी है। शिमला में आज हल्की धूप खिलने के बाद बादल छाए हुए हैं। रात को झमाझम बारिश भी हुई है। वहीं मंडी ज़िले में भारी बारिश से तबाही हुई है। भूस्खलन से जगह जगह 112 सड़कें बंद पड़ी है। मंडी पठानकोट हाईवे पर गलू के समीप पेड़ गिरने से यातायात प्रभावित हुआ है। चंडीगढ़ मनाली एनएच पर मंडी पंडो छह मील के पास पहाड़ी से पत्थर गिर रहे हैं। सुबह सात मील के पास एनएच ठप रहा। भूस्खलन के बीच मंडी पंडो का सफ़र जोखिम भरा हो चुका है। फ़सलों को भी काफ़ी नुकसान हो चुका है। कांगड़ा ज़िले के शाहपुर में नेशनल हाईवे को भारी बारिश से काफ़ी नुकसान हो चुका है। हाईवे जगह जगह से क्षतिग्रस्त हो चुका है, वहीं कई जगह जल भराव भी हो चुका है। प्रदेश में मानसून की धीमी एंट्री ज़रूर हुई थी, मगर अब मानसून ने रफ्तार पकड़ ली है। प्रदेश के आठ जिलों में नॉर्मल से ज़्यादा बारिश हो चुकी है। जुलाई के पहले पाँच दिनों में प्रदेश में सामान्य से उनसठ फ़ीसदी अधिक बारिश दर्ज की गई है, लेकिन चार ज़िले ऐसे हैं जहाँ अभी भी बारिश सामान्य से कम है। शिमला और मंडी जिलों में सबसे अधिक बारिश हो रही है। मंडी ज़िले में पाँच जुलाई तक सामान्य से दो सौ पैंसठ फ़ीसदी अधिक बारिश दर्ज की गई है।
Nation speaks bureau report.